नेचुरल गैस पिछले सात आठ दिनों से लगभग 10 परसेंट का जंप मार चुकी है। क्या ये तेजी जारी रहेगी या यहाँ से मार्केट यू टर्न लेगा? तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना। लास्ट टाइम वीडियो में आपको बताने की मैंने यहाँ पे कोशिश भी करी थी, मार्केट दोबारा उड़ने को रेडी है इस वाली वीडियो में। जिन लोगों ने ये वीडियो देखी होती, नौ दिन पहले डाली थी, वीकली लेवल्स इसमें मैंने बताए थे, तो आई होप इस बेसिस पे आपने अपनी पोजीशन प्राइस एक्शन के बेसिस पे बनाई होती तो एक अच्छा प्रॉफिट बाजार में बनाया होगा। अब बात करें मार्केट की, आज के मार्केट की भी बात करेंगे और वीकली डेटा के बेसिस पे भी देखेंगे मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। अभी दो सौ पच्चीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रही है। मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था दो सौ बीस दो सौ इक्कीस इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस ब्रेक करेगा तो भागेगा दो सौ अट्ठाईस, दो सौ बत्तीस तक भी, दो सौ बत्तीस अभी भी पेंडिंग है बाजार में। तो दोनों नेचुरल गैस यहाँ पे मैंने लगा रखी है। ये है आपकी नेचुरल गैस MCX फ्यूचर, ये है नाइमेक्स फ्यूचर का चार्ट। बट उससे पहले हम बात कर ले नाइमेक्स फ्यूचर की। नाइमेक्स फ्यूचर का चार्ट देख लेते हैं, इस पे क्या बनता हुआ हमें नजर आ रहा है। पिक्चर देखेंगे सबसे पहले वन आवर के चार्ट पे। वन आवर के चार्ट पे अगर आप ध्यान से देखें, बाजार ने एक वी शेप रिकवरी यहाँ से दिखाई है अपने बॉटम से, और यहाँ से भी अगर आप वेव काउंट करें बाजार में, इस तरीके से भी अगर मैं वेव काउंट करूं बाजार में, फर्स्ट वेव बनाने ऊपर गया, नीचे आया, सेकंड वेव बनाया, थर्ड वेव बनाने ऊपर जा रहा है, थर्ड, फर्स्ट, सेकंड, ठीक है। अब फोर्थ वेव बनाने बाजार नीचे आएगा, ऐसा लग रहा है बाजार में। अब बाजार में जो एक सेलिंग प्रेशर हमें दिखाई दे रहा है, आप देखो यहाँ से सेलिंग प्रेशर आया था, यहाँ से सेलिंग प्रेशर आया था बाजार में, यहाँ से सेलिंग प्रेशर आया था, तो दोबारा देखो वहीं से सेलिंग प्रेशर बाजार में क्रिएट हो रहा है। यानी कि एक इंपॉर्टेंट हर्डल है 2.753, तो जब भी क्रॉस करेगा MCX में एक बड़ी तेजी आपको दिखाएगा, 235, 240 तक भी जा सकता है। नीचे की तरफ जो सपोर्ट दिखाई दे रहा है बाजार में, एक अच्छा सपोर्ट आप देखो, यहां से एक सेलिंग प्रेशर आया, सेलिंग प्रेशर आया, सेलिंग प्रेशर आया, दोबारा फिर यहीं से सेलिंग प्रेशर आया इस जगह के आसपास। तो मैंने एक रफ रेंज लगा रखी है, एक लाइन मैंने ये भी लगाई है, आप ध्यान से देखें, एक लाइन मैंने ये भी लगाई है, ठीक है। तो नीचे की तरफ एक जो सपोर्ट दिखाई दे रहा है आप नोट कर सकते हैं 2.671, और ऊपर की तरफ एक जो रेसिस्टेंस दिखाई दे रहा है 2.753। तो एक रेंज ये लग रही है बाजार में, तो इस रेंज में जब भी फंसा रहेगा एक आपको स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिलती रहेगी इस रेंज के अंदर। जब भी इस रेंज के बाहर निकलेगा एक बड़ी तेजी या एक बड़ा भूकंप बाजार में दिखाई दे सकता है।
बट समझ के ट्रेड करेंगे तो आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी बाजार में। कॉपी पेस्ट बिल्कुल यहाँ पे ना करें। जो लोग कमोडिटी में सही से समझ के ट्रेड करना चाहते हैं, कमोडिटी मास्टरी कोर्स में एनरोल कर सकते हैं, अफोर्डेबल कॉस्ट पे रखा गया है। कोर्स का Lifetime access होता है और डेटा न्यूज इन्वेंट्री एनालिसिस का भी कोर्स इंक्लूड है, थ्री कोर्स बंडल है। अब आ जाते हैं डेली चार्ट्स पे। डेली चार्ट्स पे क्या पिक्चर हमें नजर आ रही है? डेली चार्ट्स पे अगर आप देखो ओवरऑल पिक्चर बुलिश ही नजर आ रही है। यहाँ से बॉटम से अगर देखें higher highs higher highs higher highs बना रहा है बाजार ने, यहाँ से लोअर लोस फॉर्मेशन दी, बट कहीं ना कहीं बाजार इस जगह आके ठहर गया, इस रेंज में फंस गया। तो जब भी इस रेंज को निकालेगा बाजार एक बड़ी तेजी या बड़ी मंदी दिखाएगा, ऊपर की तरफ 2.75 और नीचे की तरफ 2.62 डेली चार्ट्स के बेसिस पे। नेचुरल गैस नाइमेक्स फ्यूचर का चार्ट। रीजन ये है, अब ये जो हायर राइज हायर राइज बना रहा था, इसने क्या करा, लोअर लोज भी बनाए बाजार ने यहाँ पे, ठीक है, कहीं ना कहीं ये लोअर लोज बना गया। तो जब तक ये हाई नहीं निकालता बाजार 2.753 का, तब तक कहीं ना कहीं ये कि साइडवेज रेंज में फंसा रहेगा इस हफ्ते। तो ये रेंज निकालना, ये हाई काटना बहुत इंपॉर्टेंट है। हाई काटेगा तो नई एक तेजी ये वाला हाई बनाएगा या फिर ये वाला नया हाई बनाएगा जो कि तीन डॉलर का हाई है। अब आ जाते हैं हम पंद्रह मिनट के चार्ट पे, जिस पे हम ट्रेडिंग करते हैं, या फिर आप जो स्कैल्पिंग कर रहे हैं वो पांच मिनट का चार्ट भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एनालिसिस कर रहा हूँ पंद्रह मिनट के चार्ट पे। बात करेंगे बुलिश और बियरिश दोनों लेवल्स की। एक बाजार में डिमांड मुझे यहाँ से देखने को मिली थी, आपने देखा इस जगह पॉज लेके उठाया बाजार और इसने क्या करा, हाई लगाया, नीचे आया, डबल टॉप बना के यहाँ से फिर ये गिरने की कोशिश कर रहा है। तो लोअर लोस फॉर्मेशन इसने यहाँ से कहीं ना कहीं दे दी बाजार। तो एक सपोर्ट की तरह बाजार में ये वर्क कर रहा है लेवल 2.696 का एक क्रूशियल लेवल सपोर्ट बाजार के लिए। तो यहाँ पे अगर आपको बाइंग का प्राइस एक्शन मिल जाता है तो खरीदारी या स्कैल्पिंग कर सकते हैं, बट बहुत ज्यादा तेजी की संभावना ना एक्सपेक्ट करें बाजार में। जो लोग स्कैल्पिंग करेंगे ऊपर की तरफ टारगेट रख सकते हैं 2.735 और 2.753, दो लेवल्स बाजार में। तो ये स्कैल्पिंग के लिए मैंने आपको बताया। जब भी बाजार 2.696 के नीचे चलेगा तो एक बड़ी मंदी फिर नीचे की तरफ दिखा सकता है, बट उस समय आप न्यूज, डेटा और इन्वेंट्री का भी एनालिसिस करें। इन्वेंट्री आती है, कब आएगी? 10 अगस्त को इन्वेंट्री आएगी रात को 8 बजे। रात को 8 बजे 10 अगस्त को इन्वेंट्री आएगी, वो भी इंपॉर्टेंट है बाजार में। तो टेक्निकल तो इंपॉर्टेंट है, उसके साथ अपना डेटा न्यूज इन्वेंट्री एनालिसिस जरूर करें और तब आप ट्रेड करेंगे तो आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी।
तो इसके नीचे अगर सस्टेन कर जाता है प्राइस तो थोड़ी सी वीकनेस बाजार में दिखा सकता है। फर्स्ट सपोर्ट बाजार के लिए 2.71। इसके नीचे एक क्रूशियल लेवल मैंने ये भी फाइंड आउट करा है यहाँ पे 2.641 और फिर बाजार में एक सपोर्ट ये रहेगा 2.600। फर्स्ट लेवल बाजार में, सेकंड सपोर्ट ये भी ब्रेक करता है तो थर्ड लेवल ये दिखा सकता है। एक अच्छा सपोर्ट बाजार के लिए 2.60, 2.57 बाजार के लिए एक अच्छा सपोर्ट, एक बाइंग रेंज भी ये हो सकती है बाजार में अगर यहाँ पे आपको बाइंग का प्राइस एक्शन मिल जाता है इस रेंज के अंदर। जो लोग अभी परचेस करना चाहते हैं वो 2.697 के ऊपर खरीदारी की जा सकती है बाजार में। प्राइस एक्शन आपको देखना पड़ेगा। जब भी बाजार ये लेवल ब्रेक करेगा, ये रेंज जो ब्रेक करेगा जहां से फॉल आया, फॉल आया, बाजार में फॉल आया इस रेंज से 2.753 जो डेली चार्ट्स का भी लेवल है ये ब्रेक करेगा तो एक नया हाई बनाता हुआ आपको बाजार नजर आएगा 2.79 और ऊपर की तरफ फिर ये लेवल भी ब्रेक करा तो हो सकता है तीन डॉलर की तरफ भी बाजार निकल जाए। तो वो इन्वेंट्री के बाद आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर इन्वेंट्री बहुत ज्यादा माइनस में आती है या फिर इसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हैं प्राइस एक्शन देख के। अब बात करें MCX natural gas के चार्ट्स पे, यहाँ पे भी डेली पिक्चर पहले देख लेते हैं। डेली पिक्चर हमें क्या नजर आ रही है, डेली पिक्चर के बेसिस पे आप देखो यहाँ पे डबल बॉटम लगा के बाजार उठ रहा है, यहाँ का सपोर्ट लिया, यहाँ का सपोर्ट लिया, बाजार सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया। जब ये हाई ब्रेक करेगा बाजार एक नई तेजी दिखाएगा दो सौ तीस रुपए के ऊपर जब भी निकलेगा। बात करें वन आवर की चार्ट की, वन आवर के चार्ट पे अगर आप देखो यहाँ से रेसिस्टेंस लेता हुआ गिरता नजर आ रहा है, एक बड़ा फॉल, बड़ी विक बनाई, इस जगह फिर फॉल आया, यहाँ से फॉल आया, दोबारा बाजार वहीं से एक कहीं ना कहीं आज बाजार ने गैप डाउन ओपनिंग दे दी। तो गैप डाउन ओपनिंग पे थोड़ा सा बियरिश रहा बाजार, इस रेंज में फंसा हुआ नजर आ रहा है। नीचे के लेवल्स की बात करें, नीचे भी वैसे भी इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर था, एक अच्छा ब्रेकआउट के बाद भागा भी बाजार जैसा हमने एक्सपेक्ट किया था बाजार उसके अकॉर्डिंग चला। वन आवर के चार्ट पे कुछ लेवल्स भी मैंने यहाँ पे मार्क कर रखे हैं, आप भी नोट कर सकते हैं। बाजार में ऊपर की तरफ एक लेवल मैं ये भी मार्क कर देता हूँ 235 का, जहां से एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी और फिर इसके ऊपर एक लेवल ये भी बन जाएगा दो सौ अड़तालीस रुपए का। तो 235, 236, 248 ऊपर की तरफ लेवल, नीचे के लेवल्स में ऑलरेडी मार्क कर चुका, एक लेवल ये भी मार्क कर देते हैं बाजार में 204 रुपए। अब आ जाते हैं वन आवर के चार्ट पे। वन आवर के चार्ट पे आप पिक्चर देखो क्या नजर आ रहा है। बाजार ये जो ऊपर वेव बना के गया, फर्स्ट वेव बना के बाजार ऊपर गया, सेकंड वेव बनाने नीचे आया, थर्ड वेव बनाने ऊपर जा रहा है बाजार। थर्ड वेव कई बार बहुत बड़ी बन जाती है, कई बार छोटी बनती है, बट रेसिस्टेंस लेके यहाँ से गिर रहा है बाजार। तो उम्मीद है थोड़ा बहुत करेक्शन यहाँ से कर सकता है, बट साथ में आप न्यूज एनालिसिस करें बाजार में तो ज्यादा बेटर पिक्चर समझ में आएगी। 15 मिनट के चार्ट पे अगर पिक्चर देखें यहाँ पे क्या नजर आ रही है, 15 मिनट के चार्ट पे जो गैप डाउन ओपनिंग बाजार ने हुई और बाजार ने इसी सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है जैसे मैंने आपको नाइमेक्स फ्यूचर के चार्ट पे दिखाया। तो कहीं ना कहीं बाजार यहाँ से तो उड़ गया, एक रेंज बना के उड़ गया, बट एक ही अच्छा सपोर्ट मुझे नजर आ रहा है, कौन सा, दो सौ चौबीस रुपए। दो सौ चौबीस रुपए के ऊपर अगर आपको बाइंग का प्राइस एक्शन मिल जाता है तब खरीदारी की जा सकती है, आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं बाजार में फॉर ए टारगेट ऑफ 228।
दो सौ अट्ठाईस रुपए के टारगेट्स के लिए आप प्लान कर सकते हैं। बट जब भी बाजार ये रेंज काटेगा 228 की एक बड़ी तेजी बाजार में दिखाएगा। देखो दो चीजें हैं, इन्वेंट्री से पहले बिफोर इन्वेंट्री और एक है आफ्टर इन्वेंट्री। एक बड़ी तेजी की संभावना आपको पता है बाजार पहले ही ऊपर जा चुका, इन्वेंट्री आने वाली है परसों को, तो ज्यादा तेजी की संभावना तो यहाँ से एक्सपेक्ट नहीं की जा सकती कि बाजार निकल जाएगा 236 और 248 इन्वेंट्री से पहले। हाँ, इन्वेंट्री के बाद की बात करूं तो 228 के ऊपर अगर निकला बाजार तो ऊपर की तरफ लेवल मैं दे चुका आपको 236 248 तक भी जा सकता है अगर तीन डॉलर की तरफ बाजार निकला। और इन्वेंट्री से पहले की बात करें तो बाजार कहीं ना कहीं दो सौ बत्तीस रुपए तो टच कर ही सकता है अगर दो सौ अट्ठाईस रुपए का लेवल ब्रेक कर दिया। अब बात कर लेते हैं मंदी की। बाजार में जो लोग इंटरडे करना चाहते हैं दो सौ चौबीस रुपए के नीचे, या फिर यहाँ पे आपको प्राइस एक्शन मिल जाता है 228 के आसपास या 232 के आसपास सेलिंग का प्राइस एक्शन मिलना चाहिए तभी करना है। तो प्राइस एक्शन आप सीख के ट्रेड करें तो ज्यादा बेटर है, अदरवाइज ऐसे ही तीर ना हमारे बाजार में। 224 के नीचे अगर प्राइस सस्टेन कर जाता है, प्राइस एक्शन मिलता है और प्राइस सस्टेन करता है, तभी बाजार उतर के नीचे आएगा। 220, 220 तोड़ेगा तो 216 और फिर नीचे की तरफ 212 रुपए के लेवल भी दिखा सकता है। तो इंपॉर्टेंट बाजार के लेवल्स मैंने यहाँ पे आपको देने की कोशिश करी है। एक मेजर सपोर्ट बाजार का 204 का हमेशा बना रहेगा, जहां से एक बड़ी तेजी आपने यहाँ से 10% की देखी। तो यहाँ भी अगर आपको बाजार इस हफ्ते मिल जाता है इन्वेंट्री के बाद, अगर इन्वेंट्री के अकॉर्डिंग बाजार टूट गया तो एक अच्छी फिर यहाँ से खरीदारी या शॉर्ट कवरिंग बाजार में देखने को मिल सकती है 204 या फिर 212 रुपए के लेवल के आसपास। तो 212 के नीचे बाजार में एक बड़ी मंदी 204 रुपए की तरफ चलना स्टार्ट। तो जो लोग सेलिंग प्लान करना चाहते हैं, मैंने बता दिया 224 के नीचे प्राइस एक्शन मिलता है तभी करें, अदरवाइज ना करें और विदाउट स्टॉप लॉस बिल्कुल ना करें, सारा कैपिटल आपका साफ हो सकता है। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे न्यू है इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे लाके रहते हैं हम इनोवेटिव इंफॉर्मेशन आपके लिए इलियट वेव और प्राइस एक्शन सेटअप्स के बेसिस पे लेवल्स जो आपके लिए लेके आते हैं। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rich thing.